Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज बनाने वाले हैं हम bhindi masala. भिंडी सभी को पसंद होती है, बच्चे हो या बड़े सभी बहुत ही खुश होकर खाते हैं। शायद ही कोई होगा जिसे भिंडी पसंद नहीं होगी। और आज इसे मैं बहुत ही अलग तरीके से बनाने वाली हूँ bhindi masala को। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी और एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने भिंडी के आगे और पीछे के टिप्स को इस तरीके से कट कर लिया है और जो छोटी भिंडी होगी उसके दो पार्ट करेंगे और जो बड़ी होगी थोड़ी उसके तीन पार्ट करेंगे। आप इसकी चॉपिंग अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने सारी भिंडी को इस तरीके से कट कर लिया है। भिंडी को पहले ही मैंने धोकर इसे अच्छे से सुखा लिया था। अब लेंगे दो से तीन मीडियम साइज़ का प्याज और उसे इस तरीके के फोर पार्ट में कट कर लेंगे। प्याज के जो पेटल्स निकलेंगे उसे निकाल लेंगे और जो बहुत ही बारीक होंगे उसे हम साइड में रख लेंगे। इसका हम एक मसाला बनाएंगे। यहाँ मैं एक मिक्सी का जार ले रही हूँ। इसमें हम कुछ हरी मिर्चें, दो से तीन लहसुन की कलियाँ और ये जो प्याज जिसकी पेटल्स नहीं निकली है, जो बारीक होती है, उसे हम डालकर एक पेस्ट बना लेंगे। अब इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून ज़ीरा और आठ दस काली मिर्च। काली मिर्च को डालकर और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, मैंने पेस्ट रेडी कर लिया है। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर मैंने एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई को अच्छे से हीट कर लिया है और यहाँ पर मैं दो टेबलस्पून सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ करते होंगे वो ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में bhindi ki sabji बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तेल को हमें अच्छे से हीट कर लेना है जिससे इसका कच्चापन निकल जाए और जो भिंडी हमने कट करके रखी है उसे ऐड कर देंगे। अभी हम कोई मसाले कुछ नहीं डालेंगे, सिर्फ भिंडी को अभी हमें फ्राई करना है। ये देखिए, मैंने सारी भिंडी डाल दी है और इसे अच्छे से एक बारी मिक्स कर लेते हैं और एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई ही रखना है और इसे इस तरीके से थोड़ा सा भून लेंगे जिससे भिंडी का कच्चापन निकल जाए। ये देखिए, और साथ ही इसमें और यहाँ पर वन फोर्थ स्पून के जितना हल्दी पाउडर डाल देंगे। थोड़ी सी हल्दी हमें डालनी है अभी, जिससे भिंडी का कलर मेंटेन रहे, ये काली ना हो। और डालकर इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा अभी नहीं पकाना है। देखिए फ्रेंड्स, भिंडी थोड़ी सी भुन गई है। अब इसी के साथ हमने जो प्याज को इस तरीके से कट करके रखा है उसे भी ऐड कर देंगे। और गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई ही रखें, लो पर ना करें, नहीं तो पूरी प्याज जो है वो गल जाएगी। प्याज को हमें थोड़ा खड़ा खड़ा ही रखना है, क्रंची ही रखना है। इस तरीके से डालकर प्याज के साथ भिंडी को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, मैंने मिक्स कर लिया है।
प्याज को भी भिंडी के साथ थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। ये देखिए, बस इतना ही भूनना है हमें। अब भिंडी और प्याज को एक प्लेट में निकाल लेंगे हम। ये देखिए, मैंने निकाल लिया है सभी को।
अब इसे साइड में रखते हैं और इसी कढ़ाई में टू टेबल स्पून के जितना सरसों तेल डालेंगे। ये देखिए मैंने तेल डाल दिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हाफ टेबल स्पून ज़ीरा डालेंगे, साथ ही थोड़ी सी हींग डालेंगे। जैसे ही जीरा और हींग थोड़ा सा भुन जाए तो हमने जो मसाला रेडी करके रखा है प्याज, हरी मिर्च और लहसुन का, उसे ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने डाल दिया है और एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मसाले को हम थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे। जैसे ही ये थोड़ा सा भुन जाए तो इसमें हम अपने सूखे मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर प्याज हमारा थोड़ा सा भुन गया है। अब हम अपने सूखे मसाले ऐड कर देते हैं। यहाँ मैंने वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर, साथ ही डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर। मसाले और ऑयल अपने अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही डालेंगे एक से डेढ़ छोटी चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। साथ ही डालेंगे एक से डेढ़ छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर भी बहुत ही अच्छा आ जाएगा। अभी इन सभी मसालों को डालकर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर इसे भून लेंगे। जब तक मसाला तेल नहीं छोड़ता तब तक हमें इसे भून लेना है। ये देखिए मैंने मसाले को अच्छे से भून लिया है। मसाले को भूनने में मुझे दो मिनट का टाइम लगा है। मसाले ने बहुत ही अच्छे से तेल छोड़ दिया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। अब इस स्टेज पर हम एक रफली चॉप टमाटर डाल देंगे। टमाटर की क्वांटिटी कम ही रखें। मसाले के साथ टमाटर को भी थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन गया है और टमाटर भी गल गए हैं। अब इस स्टेज पर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी रखनी है तो थोड़ा सा पानी आप और ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बिल्कुल लटपटा सा बना रही हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा पानी नहीं डाल रही हूँ। अब पानी डालकर इसमें एक बॉईल आने देंगे। जैसे ही बॉईल आ जाए इसमें हम अपने भिंडी और प्याज को जो हमने भून कर रखा है उसे ऐड कर देंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से बॉईल आ गया है। और अब हम ऐड कर देते हैं अपने भिंडी और प्याज को। ये देखिए मैंने डाल दिया है और इसे अच्छे से हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैं इस तरीके से हल्के हाथों से मिक्स कर दूँगी एक दो बार। इसे मिक्स करके हम पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगाकर कुक कर लेंगे। चलिए पाँच मिनट बाद चेक करते हैं। ये देखिए भिंडी बहुत ही अच्छे से पक गई है और मसाला और भिंडी आपस में बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और प्याज भी देखिए बहुत ज़्यादा गली नहीं है, बस इसी तरीके का चाहिए हमें। एक बार इस रेसिपी को फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरीके से बनाकर आपको बहुत पसंद आएगी। साथ ही डालेंगे हाफ टेबल स्पून गरम मसाला और फिर इसे हल्के हाथों से मिक्स कर देते हैं।
और हमारी bhindi masala बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये बिल्कुल ड्राई भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ग्रेवी भी नहीं है इसके अंदर। ये देखिए, बहुत ही अच्छा कलर आया था फ्रेंड्स और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, हमारी bhindi masala बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसी तरह की अमेजिंग रेसिपी के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.